बारत की वैदिक परंपरा ने इसको अतिंत महत्व दिया है। अन्न को ब्रह्म के सुरूप के रोप में रख करके इस दान को एक पवित्र दान वाना है। इसमें नेक आपको उद्धरण मिलेंगे कि जिस ब्यक्ति ने कभी जीवन में नदान नहीं किया है। इस जीवन के बाद कितने भी अच्छे पूने उसके क्यों नो हो उस ब्यक्ति को कभी भी जीवन में आत्म संतुष्टी का भाव पैदा नहीं होता भले उसको स्वर्ग का राज़ी क्यों नहीं जाया इसलिए अन्यदान की महिट्वा को एक भारतिय से मैं ज्यादा और कोई न पुद्धन इस समझ में मिलेंगे एक पवित्र कार्य हुआ है और वहां पे द्रिश्ट वादित यहां पे जो बच्चे अध्यन करते हैं उनके साथ साथ आने वाले कासी आने वाले सरधालों के लिए एक नया अन्य छेत्र खुलना एक सुगत अन्भूति करने वाला है देश के अंदर प्रधानमंत्री मोदी जी ने एक नई द्रिश्टी दी है जिने हम पहले बिकलांग कहते थे जिने समाच उपिक्सित मानता था परिवार के लोग जिने एक प्रकार से त्याज्य कर देते थे उन्हें दिव्यांग कहकर के प्रधानमंत्री जी ने उनके कि आएज इस समान्हें केलडरो राज देशसन पर नेक कारेक्रंग चल ला है और अभियान प्रारम उई हैं और मुझे लगता है कि ट्रस्टहड़करम भी इसी से जुड़ा हुआ है इस ही प्रकार की काभी बनने चाहिए है हमारे धर्मारत संस्थाएं और सामाजिक संस्थाएं समाज के परती और राज्ट के परती अगर अपनी जम्यदारियों को इमांदारी पुर्वक निर्वहन करना प्रारंब कर देंगे तो फिर समाज में कहीं भी अभाव दुख और दली दर्दा के लिए का माहूल होगा रामराज्य की स्थिति होगी और गीता प्रेस के मासिक पत्रिका निकलती है कन्यान है जब सेड़ जी ने जैद्यान गोजिनका जी ने जब गॉरक पुर में गीता प्रेस के स्थापना की और लगभग सो वर्स पहले गोरकपुर से कन्यान मासि पत्रिका का प्रकाशन प्रारंब हुआ तो संपादक के रूप में किसी एक ऐसे ब्यक्तिकों जो सनातन धर्म के मर्म को समझता हो उसका चेहन होना था तो सरदेव भाई जी हन्मान प्रसाद पोद्दार जी को इसके लिए चेहन हुआ आज जीवन उन्होंने इस ब्रत को निपाया कल्यान में जो आलेक उनके समय में छपे थे वही आलेक आज भी चल ले है और उन्होंने घर घर पक यहनि साधन न होने के बाब जो कोई ऐसा सनातन धर्मान ने भी नहीं होगा भारत के अंदर पुत्तर से दक्षिन पूर अपसे पस्यम और दुनिया के अंदर कहीं भी जहां पर सनातन धर्म के मुल्यों को उन घरों तक कल्यान के माध्यम से पहुंचाने का कारेंद किया हो सनातन धर्म की जो सेवा गीताप्रेश के माध्यम से हुई वतिंत अभिनंदनी और सरानिय सेवा है और उसी के प्रतिक धन्यवाद ग्यापित करने के लिए सताप्दी महत्सों के समारोप में स्वयम प्रधान मंत्री जी गोरकपुर गीता प्रेश के कारेकरम में आये थे कारेकरम का सुभारंब देश के राश्टपती जी के द्वारा हुआ था यानि यह अपने पुरोजों के प्रति और विरासत के प्रति कृतगिता ग्यापित करने का सनातन धर्म किर्थी के प्रति कृतगिता ग्यापित करने वाला है किसी ने कुछ कारे किया है उसके प्रति कृतगिता ग्यापित करने वाला जो धर्म है वही महांधर्म सनातन धर्म है और सनातन धर्म हमें हमेशा अपने पुर्वचों की प्रति अपनी परंप्रा की प्रति अपने महापुरुसों की प्रति समाज के लिए योगदान देने वाले उन सर्देव महापुरुसों की प्रति सदेव कृत करने के लिए प्रेणा देता है आज उसी कृत करने के लिए हम सरदेव भाई जी को समन यहां पर कर रहे हैं मैं इक बार फिर से उनका scène करते हुए उनके स्मृतियों को नमन लेमर्ज करता हूं उन्हें बिनम्र सरदानजय ले करता हूं और ट्रंड को धन्यबाद देता हूं कि लोने सरदेव भाईजी की स्मृतियों को एक नई जीवन तता प्रदान की है इसके लिए हिर्दे से धन्यवाद देते वे आप सब की सभिहान की प्रतिपनी मंगल में शुब कामने देता हूं धन्यवाद जये